हेलो दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझसे पूछ रहे थे कि भैया jee 2024 की Dropper Strategy कब आ रही है। So in this video we will be discussing about dropper strategy for JEE 2024। And जिन्हें नहीं पता, I am Mayank Anand from IIT Guwahati and ऐसे इंफॉर्मेटिव एंड अनबाइस्ड कंटेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। सो, इस वीडियो में हमारी jee 2024 की एक ओवरव्यू स्ट्रेटजी रहेगी कि कैसे हमें स्टार्ट करना है एंड कमिंग वीडियोस में हम सब्जेक्ट वाइज स्पेसिफिक वीडियोस बनाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे पास सबसे पहला क्वेश्चन है कि टाइम लेफ्ट, हमारे पास कितने समय बचे हुए हैं। तो हमारा टारगेट होना चाहिए कि हमारा नवंबर तक सिलेबस खत्म हो जाना चाहिए। तो अगर अभी हम अभी स्टार्ट कर रहे हैं तो from June, July, August, September, October and November, that is six months हमारे पास बचे हुए हैं। तो हमारी जो भी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए वो सिक्स मंथ्स की ही होनी चाहिए, क्योंकि दिसंबर में दिसंबर में हमें मॉक टेस्ट देने होंगे एंड फ्रॉम जनवरी ऑनवर्ड्स हमारे JEE मेन स्टार्ट हो जाएंगे, राइट। तो सबसे पहले तो हमारे दिमाग में एकदम क्लियर हो जाना चाहिए कि हमारे पास कितने टाइम लेफ्ट है, it is six months. उसके बाद हमें list of important chapters mark करने होंगे, जो कि मैं आपको फर्दर वीडियोस में बता दूंगा, क्योंकि अभी हमें अगर हम फुल सिलेबस करने जाएंगे तो हमारी JEE advanced के लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत आ जाएगी। तो अभी जो जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स होते हैं उन्हें सबसे पहले हम कवर करेंगे, उसके बाद जो रिमेनिंग हो जाए मीन्स हम प्रायोरिटी वाइज चैप्टर्स को कवर करेंगे। इसीलिए अपने आप को ईगो में नहीं लेना है कि हमें पूरा ही सिलेबस करेंगे तभी हमारे अच्छे रैंक आएंगे। अभी सबसे पहले हमें इंपॉर्टेंट चैप्टर्स कवर करना है, राइट। थर्ड पॉइंट आता है कि कैसे हमें पढ़ना चाहिए। अब हमारी क्योंकि अब Dropper Strategy है तो हमारे पास समय बहुत कम है और रिसोर्सेज भी हमें मिनिमम टू मिनिमम रखनी चाहिए, राइट। तो हमारी स्टेप्स टू स्टडी में सबसे पहले आ जाता है कि कोई भी हम चैप्टर स्टार्ट करेंगे तो उन्हें हमें उनका थ्योरी सबसे पहले फिनिश करना होगा, विदाउट एनी इधर उधर की बुक्स को फॉलो करते हुए। सबसे पहले फिनिश हमें करना होगा उनकी थ्योरी। Then हमें प्रैक्टिस करने के लिए मेंस के पीवाईक्यूज लगानी चाहिए। अभी हमारे पास इतने समय नहीं कि हम कोई स्टैंडर्ड बुक के सॉल्व एग्जाम्पल या कुछ कर रहे हैं। जैसे ही हमारी थ्योरी कवर होती है हमें पीवाईक्यूज ऑफ मेन्स लगानी चाहिए and after solving mains PYQs हमें JEE advanced के पीवाईक्यूज लगानी चाहिए। इतना अगर हम करते हैं एंड इन्हें कम से कम दो तीन बार अगर हम रिवाइज कर लेते हैं, then I assure you कि आपको JEE मेंस एंड एडवांस में ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी। एंड हमें रियलिस्टिक टारगेट लेके चलना होगा। ऐसा नहीं सोच सकते कि अभी हमारे पास छः मंथ है सो हम हंड्रेड परसेंटाइल के लिए तैयारी करेंगे JEE मेंस का। अभी हमारा स्ट्रैटेजी ये होना चाहिए कि किसी भी तरीका से फर्स्ट अटैम्प्ट में ninety eight point five percentile से अब अब आ जाए हमारी, राइट। एंड ऐसे ही JEE advanced के लिए तो फिर हम लोग बाद में देखेंगे। इतना आप करेंगे तो आपका JEE advanced के लिए भी बहुत अच्छे लेवल में तैयारी हो जाएगी and JEE advance JEE mains के बाद हमारी स्ट्रैटेजी थोड़ी और चेंज हो जाएगी। इसलिए अभी हम खाली मेंस एंड एडवांस की पीवाईक्यूज़ कर रहे हैं कि आपको कोई भी, आप अगर प्रीवियस ईयर भी उठाएंगे जब आप मॉक टेस्ट देंगे तो आपको कोई भी चैप्टर्स में दिक्कत नहीं आए या फिर कुछ आपको बहुत नया नहीं लगे कि मैंने तो ऐसा पढ़ा ही नहीं, क्योंकि आपने पहले ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस बना के रखा हुआ है। तो आफ्टर हमें क्लियर हो जाए कि हमें क्या क्या पढ़ना है एंड कैसे पढ़ना है, उसके बाद एक सबसे मीन्स प्रो टिप मैं इन्हें कहना चाहूँगा वो है अर्ली मॉर्निंग या फिर बिफोर स्लीप हमें ये दो चीज़ करना है। अगर आप बहुत सुबह उठ के पढ़ते हैं then आपके लिए ये अर्ली मॉर्निंग हो जाएगी। अगर आप रात को लेट पढ़ते हैं तो बिफोर स्लीप सोने से पहले आपको ये दो स्टेप्स फॉलो करनी है, राइट। वो है आपको जितने भी फॉर्मूलाज हो गए जो भी चैप्टर्स के आपको रिवाइज करना है एंड इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री को छोड़ना नहीं है। Early morning thirty to forty five minutes आपको रिवाइज करनी है कोई भी चैप्टर इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के, वो कि आपकी पीरियोडिक टेबल भी हो सकती है, even S block, P block, hydrogen, कुछ भी एनवायरमेंटल केमिस्ट्री। इससे आपको पता भी नहीं चलेगा, आप regular thirty to thirty five minutes आप डेली देंगे, टू टू थ्री मंथ्स में आपका मेजर चैप्टर्स कंप्लीट हो जाएगा, जो कि लास्ट में बहुत ज़्यादा दिक्कत करती है कि इनऑर्गेनिक अगर आप अभी स्टार्टिंग से करेंगे तो within three to four months आपका पूरा इनऑर्गेनिक खत्म हो जाएगा। एंड अगर आप एनसीईआरटी को पूरा अच्छे से याद कर लेते हैं, रिवाइज कर लेते हैं, सो फॉर जेईई मेंस आपको हंड्रेड परसेंट मार्क्स तो गारंटीड है कि आपको इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में आ जाएंगे। तो बस अभी हमें ये दो चीज़ दिमाग में रखना है कि अगर हम जल्दी उठ के पढ़ते हैं तो हमें रिवाइज करने हैं फॉर्मूलाज को, जो भी हमारे डिफरेंट सब्जेक्ट हो गए physics, chemistry, maths and inorganic chemistry के भी जो भी चैप्टर्स हम स्टार्ट करें उन्हें रिवाइज करना है एनसीईआरटी के, वो भी क्विक हमें है, ऊपर ऊपर से देख लेना है कि क्या क्या अभी चल रहा है। फिफ्थ पॉइंट ये आ जाती है क्योंकि हम ड्रॉपर हैं तो ड्रॉपर को सबसे ज़्यादा ये नुकसान होता है कि आपके अगल बगल के जो भी दोस्त होंगे इस साल वो एडमिशन लेंगे डिफरेंट कॉलेजेस में, अपने में बहुत ज़्यादा गिल्ट एंड अच्छी फीलिंग नहीं आती है। तो इसे हमें एज अ पॉजिटिव एनर्जी हमें लेना चाहिए, हमें सेल्फ बिलीफ एकदम तगड़ा रखना चाहिए एंड कोई भी रिसोर्स को हमें एक ही रिसोर्स में स्टिक करना है। आपको दूसरे दोस्त आएंगे बोलेंगे ये पढ़ो वो पढ़ो, उससे कुछ भी नहीं होगा। सबसे मेजर इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हमें वन रिसोर्स में स्टिक रहना है एंड सेल्फ बिलीफ सेल्फ बिलीफ को हटने नहीं देना। इवन आपके कभी पेरेंट्स या कोई रिलेटिव्स भी आपको बोल देंगे कि तुमको लगता है कि तभी तुम ड्रॉप लो, पर अगर आपने मन में ठान लिया कि मुझे ड्रॉप लेना है तो बिल्कुल अब इधर उधर की बात नहीं सोचिए कि कैसे होगा क्या होगा। जो मैं स्ट्रैटेजी बना रहा हूँ बता रहा हूँ उनको बस फॉलो कीजिए एंड जो भी आपको पर्सनल डाउट इवन गाइडेंस की जरूरत होगी then you can follow my Telegram channel, right. And इसमें फाइनली जो पॉइंट है, मेजर पॉइंट है, वो है टाइम मैनेजमेंट का, बिकॉज आपके पास टाइम बहुत लेस है। जो बच्चा दो साल जेई के लिए पढ़ रहा है वही चीज़ को आपको सिक्स टू सेवन मंथ्स में कवर करना है। इवन श्री कृष्ण ने भी कहा है कि कुछ भी चीज़ के बारे में हमें नहीं सोचना चाहिए जो हमारे हाथ में नहीं है, जो हम, हम जैसे कि हमारा रिजल्ट हमारे हाथ में नहीं है तो उनके बारे में हमें सोच सोच के अपना टाइम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। अभी हमारे पास हाथ में है कि हम कितना पढ़ सके और कैसे अच्छे से पढ़ सके, तो बिल्कुल बस इसमें फोकस कीजिए एंड टाइम टू टाइम मैं आपको गाइडेंस देते रहूँगा एंड कुछ भी आपको पर्सनल क्वेरी हो then you can definitely contact me. तो मैं बेसिक एक वापस से मैं आपको रिवाइज करा दे रहा हूँ कि सबसे पहले हमारे पास छः मंथ्स बचे हुए हैं, इंपॉर्टेंट चैप्टर्स की लिस्ट हमें फॉलो करनी जो मैं आपको नेक्स्ट वीडियोस में बता दूंगा। स्टेप्स टू स्टडी में हमें बस अपना फर्स्ट ऑफ ऑल थ्योरी को क्लियर करना चाहिए, देन मेंस के P Y Qs, then JEE advance के पी वाई क्यूज़, राइट। उसके बाद अगर हम अर्ली या बिफोर नाइट हम सो रहे हैं देन हमको रिवाइज करना चाहिए formulas and inorganic chemistry. And finally हमें सेल्फ बिलीफ एकदम तगड़ा रखना है, जो हो जाए हम फाड़ देंगे, है कि नहीं। एंड फाइनली टाइम मैनेजमेंट हमें सीखना है, जो कि मैं आपको बता दूंगा फर्दर वीडियोस में कि कैसे किन सब्जेक्ट्स में किन किन टॉपिक्स को हमें कितना टाइम देना है एंड कैसे कवर करना है। तो इसी के साथ एक पॉजिटिव नोट के साथ हम यहाँ खत्म करते हैं। एंड अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। एंड अगर आपको कुछ भी वीडियोज़ में इंप्रूवमेंट चाहिए then you can definitely write down in the comment section. And ऐसे ही फोड़ते रहिए, मचाते रहिए।